नसो में दर्द, नसो में सूजन, नसो में एठन और नसो में ब्लोकेज जड़ से खतम करेगा घुटने का दर्द, कमर का दर्द, जोडों का दर्द, मास पेसियों का दर्द, एठन, सूजन जड़ से खतम होगा लीवर की प्रोब्लम यानि की फैटी लीवर की प्रोब्लम है तो वो भी आपकी जड़ से खतम होगी तो इसके लिए दोस्तों ये जो आप पाउडर देख रहे हैं ये पाउडर आपके पूरे सरीर को डिटॉक्स करने वाला है साती सात सरीर में कहीं पर भी ब्लोकेज है तो उसको भी खतम करेगा अगर आपका कॉलेस्टरोल बड़ा हुआ रहता है तो कॉलेस्टरोल को ये कंट्रोल करेगा कबज की प्रोब्लम रहती है तो कबज की प्रोब्लम को भी ये खतम करेगा सर्दी जुखाम है तो उसमें भी ये पाउडर बहुत ज़दा फायदेबंद होता है हड़ियों की कमजोरी यानि की हड़ियों को मजबूत बनाता है ये पाउडर हड़ियों की केलसियम की कमी को पूरा करता है गठिया की problem है तो गठिया की problem को ये जड़ से खतम करेगा बड़ा हुआ बजन को भी ये भी control करता है यानि कि जड़ से क्या करता है बड़े हुए बजन को खतम करता है और साथी साथ जिन भाई बेनों का diabetes बड़ा रहता है BP रहता है तो वो भी आपका जड़ से खतम करेगा यानि कि ये एक powder आपके अनेक फायदे दे करके जाएगा आपकी full body को detox करने वाला है तो दोस्तों ये है powder डाल चीनी का यानि कि cinnamon का दाल चीनी का powder आपको बनाना है या खरीद कर लाना है लेकिन अगर आप इसको घर पे दाल चीनी की लकड़ी ले करके और मिक्सी के जार में डाल करके इसका सुद्ध powder घर पर तयार करोगे तो ये बहुत ज़्यादा फायदा करने वाला है आपके सरीर में आपको चाहे हाड की problem हो या बीपी की problem हो या पॉलेस्ट्रोल की problem हो या फिर सुगर हो जड़ से खतम करेगा तो आपको करना गया है आपको लेना है इस दाल चीनी के powder को और इसके साथ साथ आपको लेना है गरम पानी तो यहाँ पर देख सकते हैं मैंने गुर्गोना पानी कर लिया है और अब इस पानी में आपको डाल देना है दाल चीनी का कितना डालना है दो चुटकी बहुत ज़्यदा इस्तिमाल नहीं करना है दो चुटकी यानि कि अगर चमर से ना पेंगे तो आधा टी स्पून आप इसमें पौडर डालिए एक कप पानी लीजिए आधा टी स्पून आप पौडर डालिए डाल करके आप इसे अच्छे से मिक्स करिए और अब आपको इसे पीना है सुबह सुबह खाली पेट ठीक है को 100% फायदा मिलेगा आपका नसों में कहीं पर भी ब्लॉकिज आ चुका है तो भो भी आपका ब्लॉकिज जड़ से खतम होगा ठीक है यह बहुत अच्छा है अगर आपके सिर में दर्द रहता है या हाथ पेरों में जोड़ों में बहुत ज़दा दर्द रहता है यह पानी निहीं करने वाला है और 70 ब्रट का संचार भी तेश करेगा आप बहुत से भाई बहन पानी के साथ दे सकते हैं और जिनको पानी पसंद नहीं है पानी नीकर बहु अब यह देखे आपको एक कब दूद लेना है या आप एक कब दूद ले सकते हैं या फिर आप एक गलास दूद ले सकते हैं आप जैसा भी दूद पी सके हैं ज्यादा दूद पी पाएं या निकि एक गलास पी सकते हैं तो एक गलास ले सकते हैं नहीं तो फिर आपको एक कब दू प्मलीमी का पाउड़र आपको प्रोचिति मैं i original आपो पी लेंगर आप दूद्ट की साथ ले रहे हैं आपको पर्षा चोवर पानी वाला आपको सुबह मॉर्णिंग में पीना है तो इस थारीके से अगर आप इस काड़े का सेबन करते हो तो आप देखना कुछ दिन के प्रियोग से यानि करीबन आठ दिन में ही आपको फरक न जराएगा आपकी सरीर में इतनी चूस्ती फूर्ती आएगी और जो कमजोरी ठकान रहती है वो भी आपका खतम होगा हड़ियों में कैल्सियम आरन बिटामिन पहुँचेगा जिससे की आपकी हड़िया मजबूत होगी चलने फिलने में अगर आपकी सांस फूल जाती है तो वो भी आपकी सही होगी क्योंकि इस काड़े को जब आप पिएंगे तो इससे आपकी सारी नस नाड़ियां क्लीन होगी यानि की साफ होगी ब्लॉकिज खतम होगा और नस नाड़ियों में ब्रट का संचार तेज हो जाएगा इसी नुस्खे से तो आप देखना आपके सरीर में कितनी चूस्ती फूर्ती आएगी तो आप इन दोनों काड़ों को जैसे कि मैंने पानी के साथ बताया है दूद के सा ले रहे हैं तो रात में सोने से पहले और अगर आप पानी के साथ ले रहे हैं तो इसे सुबह मॉर्निंग में आपको पीना है इसको पीने के बाद में आदे घंटे तक कुछ ना खाए इसका सेवन करिए आप देखना हंड़ेट परचेंट आपको फायदा मिलेगा और यह पाउडर मैंने घर पर ही बनाया है मिक्सी के जार में डाल करके ठीक है लाचिनी लक्टी लाई थी और मिक्सी के जार में डाल करके मैंने इसको बना दिया है और इस तरीके से आप पाउडर बना करके आप किसी एट आडिबी में भर लीजिए और नियम से आप लगातार दो भी ब्लोकिज आ चुका हो आपका जड़ से खतम होगा तो आप इसका सेवन करिए और आप अपने हाट की लीबर की किड्नी की पेट की यहनि की सारी चीजों को फ्रेस रखिए और स्वस्थ रखिए आपके फुल बोडी सिर से लेकर पैर तक आपकी फुल बोडी स्वस्थ रह लोग की लुल एखिए बहस Gघ हम लेधने है आपके लेकर तक उ़े होडाट भीजों का तक तक का बाद़ पार पैव क rằng यहनित लाखिए उले मेनकिस आपके खतम होगार तक यहेट का जऊ श्याद